दूसरा Test मैच, दूसरे दिन का खेल खत्म हो गया है। उस वक्त भारतीय टीम का पलड़ा भारी है ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ। तो क्या थे वो अहम डिसीजंस जो भारतीय टीम ने लिए जिसका फायदा उन्हें मिला, उस पर हम बात करेंगे। आप देख रहे हैं ESPNcricinfo, सही है decisions powered by mutual fund सही है। तो तीन सही डिसीजंस की हम बात करें। आकाश चोपड़ा मेरे साथ हैं। आकाश, शुरुआत करेंगे पहले डिसीजन के साथ, और वो था ऑस्ट्रेलियाई टीम ने जिस तरह से पहला जो घंटा हमने देखा ना, कमिंस और हेजलवुड ने जो अटैक किया, अब वही चीज याद दिलाता है ना एडलेड की, उसी अटैक में आप 36 पे आउट हो जाते हो, लेकिन यहाँ किसी ना किसी तरह से आप बच गए।
हाँ, बहुत कमाल की गेंदबाजी की थी। सुबह के 5 बजे थे भारत में जब हमने वो देखना शुरू किया और एकदम ऐसा लगा कि बुरा सपना ही देख रहे हैं, क्योंकि इतनी कमाल की गेंदबाजी हो तो फिर बतौर बल्लेबाज आप सिर्फ यही मतलब शुक्र मनाते हैं कि आपके हाथ में बल्ला नहीं है और आप वहां नहीं खड़े हैं, क्योंकि कोई तरीका था नहीं वहां से बचने का। हर गेंद पे ऐसा लगता था कि विकेट गिरेगी, तो वो तो बहुत कमाल के उनके सही गेंदबाजी करने के क्या तो कहीं कॉम्बिनेशन भी सही था जो शुरुआत में था, और उसके बाद जिस जगह पर गेंद डाली वो भी कमाल की थी। थोड़े से कैचेस जरूर छूटे, थोड़ा सा भाग्य का साथ जरूर भारत को मिला, पर you can't point any fingers. मतलब उस वाले जो स्पेल, जो शुरू का जो 45 मिनट का जो खेल हुआ, उसमें आप अपने आप को भाग्यशाली जरूर मानेंगे कि you live to actually tell the tale.
तो शुरुआत में थोड़े भारतीय बल्लेबाज भी सहमे सहमे थे क्योंकि गेंदबाजी ऐसे हो रही थी, लेकिन अगला जो डिसीजन था ना आकाश, वो था ऋषभ पंत का। जब वो आए तो उन्होंने अपने अंदाज में ही काउंटर अटैक किया। आप उनकी पारी को कैसे देखेंगे, क्योंकि लोग शायद बटे हों, 29 रन बोले नाकाम थे, कोई लोग ऐसे भी बोले कि नहीं इन्होंने जो टेम्पो सेट किया उससे भारतीय टीम को फायदा मिला। आप कैसे देखते हैं?
हाँ, कई बार मैं एक्चुअली कहता हूँ कि जिंदगी ना लंबी नहीं यादगार होनी चाहिए, और ये वो वाली पारी थी, लंबी नहीं थी पर यादगार रहेगी। अगर ये आप पाएंगे कि मैच जो है ये वहां पे बड़े पिवटल रोल था, वो छोटी सी एक पारी थी जिसने आके मोमेंटम को चेंज किया, और सिर्फ मोमेंटम वो भारत के पक्ष में नहीं किया बल्कि ऑस्ट्रेलिया को सोचने के लिए मजबूर किया कि आप इस खेल में आगे नहीं है, there will be a counter attack. और अब आपको फील्ड भी चेंज करनी पड़ेगी, प्लान भी बदलने पड़ेंगे, अब आपको नई गेंद के बारे में भी सोचना पड़ेगा, अब आपको अपने गेंदबाजों को भी थोड़ा सा और घुमाना पड़ेगा, क्योंकि पंत पहला ही तो मैच खेल रहे हैं इस श्रृंखला का और बहुत दबाव में आए हैं यहाँ तक, वनडे टी ट्वेंटी से अपनी जगह गंवा चुके हैं। यहाँ पर भी हो सकता था कि बड़े सहमे सहमे से रहते, थोड़ा दब कर खेलते, लेकिन ऐसा उन्होंने किया नहीं। काउंटर अटैकिंग वो पारी थी, छोटी जरूर थी, लेकिन इस मैच के कॉन्टेक्स्ट में तो यादगार पारी रहेगी अगर भारत जीत जाता है तो।
हम्म, तो अजिंक्य Rahane की जो यादगार पारी है उस पर भी हम बात कर लेते हैं। परिपक्वता उन्होंने दिखाई जिस तरह से पारी खेली, एक मैच्योर नॉक हम कहेंगे। एक लगता है टिपिकल जो टेम्पलेट होना चाहिए Test पारी का वो था, शुरुआत में आप थोड़ा सा केयरफुल रहते हैं, बॉल को छोड़ते हैं, जैसे जैसे कॉन्फिडेंस आता है फिर आप रन बनाना शुरू करते हैं।
विदाउट डाउट, क्योंकि अगर आज मैं मान लीजिए अगर मैं कोच हूँ या जितने कोचेज हैं और किसी अपने वो वार्ड को, अपने वो ट्रेनी को ये बताना चाहते हैं कि अच्छा देखिए Test cricket में ना ऐसे खेलना होता है, जब आप ऑस्ट्रेलिया में जाते हैं सामने से नई गेंद होती है, फिर साइडवेज मूवमेंट होती है, कोकाबुरा की जब नई गेंद रहती है तो और बहुत ध्यान से आपको अपना पता होना चाहिए ऑफ स्टंप कहाँ पर है, तो उन्होंने वो करके दिखाया।
हाँ।
उसके बाद जब वो अंदर की तरफ गेंदबाजी करेंगे, क्योंकि आपने उनको मजबूर कर दिया है, वो ज्यादा बाहर नहीं डालेंगे, आप उनको मजबूर कर रहे हैं कि थोड़ा करीब आए, तो फिर मैं उनको इतना अच्छा डिफेंस दिखाऊंगा कि आ, उनके हौसले वैसे ही पस्त हो जाएंगे। अब आपने अगर उनके दो महत्वपूर्ण हथियारों को नेस्तानाबूद कर दिया है तो फिर वो गेंदबाज क्या करेगा, या तो शॉट डालेगा या आगे डालेगा या पैरों पे डालेगा, कुछ तो अलग करना पड़ेगा, वरना उसे भी पता है कि आ, आप मतलब थोड़ी देर में, अभी नहीं तो थोड़ी देर बाद थक तो मैं जाऊंगा।
हाँ।
तो वो आ, मतलब क्लासिक जो Test मैच पारी कहते हैं ना, आ, कमाल के नियंत्रण और आ, वो कंपोजर के साथ जो देखने को मिली, आ, वो तो अजिंक्य Rahane के करियर में बहुत शतक उन्होंने लगाए हैं और बहुत बेहतरीन शतक लगाए हैं, इस मैदान पे भी पहले लगाए हैं, लेकिन आ, ये पारी जो थी one of the best test hundreds, not just Ajinkya Rahane पर an Indian by an Indian captain away from home.
हम्म, तो काफी तारीफ की जा रही है अजिंक्य Rahane की और जायज भी है जिस स्थिति में वो भारतीय टीम को फिलहाल लेकर जा चुके हैं। बयासी रन की इस वक्त लीड है पहली पारी के आधार पर और अभी भी पांच विकेट भारत के पास मौजूद है। आकाश, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ चर्चा करने के लिए। आप देख रहे थे ESPNcricinfo, सही है decisions powered by mutual fund सही है।